आइए आप और हम पढ़ते हैं चट्टानें। चट्टान का टॉपिक चल रहा था। पिछले वीडियो में हमने चट्टानें क्या होती हैं, चट्टान चक्र क्या होता है, चट्टानों के कितने प्रकार होते हैं और उसमें अवसादी प्रकार की जो चट्टान है उस अवसादी प्रकार की आग्नेय प्रकार की चट्टान की विशेषताएँ और आग्नेय प्रकार की चट्टानों के प्रकारों के बारे में वर्णन किया, उसका अध्ययन अपन कर रहे थे। आइए उससे आगे हम बढ़ते हैं। इसमें हमने पढ़ा था आग्नेय चट्टानें, उसके प्रकारों के बारे में। इसमें आगे बढ़ते हैं ग्रेनाइट आग्नेय शैल। ग्रेनाइट आग्नेय शैल और बेसाल्ट आग्नेय शैल, इनमें क्या अंतर है? ग्रेनाइट आग्नेय शैल है, ये पातालीय अम्लीय चट्टान अम्लीय लावे से बनती है। क्योंकि ये अम्लीय लावा थोड़ा गाढ़ा होता है क्योंकि इसमें फेल्सपार और सिलिका की मात्रा ज़्यादा होती है। तो फेल्सपार और सिलिका की मात्रा ज़्यादा होने के कारण ये मोटे कणों वाली चट्टान होती है। अब इसमें कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं देखिएगा। फेल्सपार इसमें सर्वाधिक बावन पॉइंट तीन प्रतिशत, क्वार्ट्ज है इकतीस पॉइंट तीन प्रतिशत, अभ्रक ग्यारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, हॉर्न ब्लेंड दो पॉइंट चार प्रतिशत, लोहा दो प्रतिशत पाया जाता है। इसका रंग हल्का होता है और यदि इसमें ऑर्थोक्लास अधिक हो तो इसका रंग पीला और हॉर्न ब्लेड या बायोटाइट अधिक हो तो इसका रंग गहरा होता है। मोटे रूप में हम कह सकते हैं कि ग्रेनाइट आग्नेय शैल होते हैं, ये मोटे कणों वाली और अधिक बड़े गुंबद के रूप में, बड़े विशाल आकार के रूप में जमी हुई चट्टानों का रूप होता है, जिसका रंग हल्का होता है, धात्विक खनिज बहुत कम होते हैं, फेरोमैग्नीशियम कम कम होता है और फेल्सपार अधिक होता है, इसलिए इसमें इसका रंग हल्का और इसमें जो है पीलापन होता है। दूसरी जो चट्टान है वो है बेसाल्ट आग्नेय चट्टानें। बेसाल्ट आग्नेय चट्टानें एक क्षारीय प्रकृति की होती है, क्योंकि इसका निर्माण होता है पतले लावे से, इसलिए धरातल पर लावा है अधिक विस्तृत क्षेत्र में फैल जाता है और इसमें फेल्सपार की तुलना में फेरोमैग्नीशियम अधिक होता है। तो फेरियो फेरोमैग्नीशियम की अधिकता के कारण इसका रंग थोड़ा गहरा होता है और इसकी प्रकृति क्षारीय होती है, कण बारीक होते हैं, इसमें फेल्सपार अपेक्षाकृत कम छियालीस पॉइंट दो प्रतिशत, जबकि ग्रेनाइट आग्नेय शैल में फेल्सपार है वो बावन पॉइंट तीन प्रतिशत होता है। तो इसमें फेल्सपार है वो छियालीस पॉइंट दो प्रतिशत, आजाइट या हॉर्न ब्लेंड है वो छत्तीस पॉइंट नौ प्रतिशत, आयरन नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत और जबकि पहले वाली उसमें लोहा दो प्रतिशत ही है। तो इसमें लोहे की मात्रा अधिक है, इसलिए स्वतः ये चट्टान अधिक गहरी, अधिक भारी प्रकृति की है और ओलिविन इसमें सात पॉइंट छः प्रतिशत पाया जाता है। अब इसमें आग्नेय शैली से विकसित जो स्थलाकृतियाँ हैं वो कौन-कौन सी स्थलाकृतियाँ बनती है उसका हम थोड़ा और अध्ययन कर लेते हैं।
तो आग्नेय शैलों से विकसित स्थलाकृतियों में पहला आता है अपदलित गुंबद या एक्सफोलिएटेड डोम या अपसल्कित गुंबद। अपसल्कित या एक्सफोलिएटेड डोम, इसका मतलब होता है, देखिए जो चट्टान होती है कठोर कणों वाली काले रंग की चट्टान होती है जो सीधा पर्यावरण के संपर्क में आती है, उस चट्टान पर पर्यावरण के विभिन्न कारकों के माध्यम से धीरे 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 ऊपर है परत दर परत, जैसे प्याज के छिलके उतरते हैं, जैसे किसी लोहे की, लोहे पर जंग लगने की प्रक्रिया होती है और पतली पतली पपड़ियों के रूप में वो लोहा है वो अपनी मूल संरचना मूल रूप से अलग होता जाता है। उसी तरीके से इसी चट्टानों पर काले रंग की संरचना के कारण तापमान का अधिक ग्रहण किया जाता है। उस तापमान के अधिक ग्रहण होने से, ग्रहण किए जाने से उसका स्वतः का तापमान में के कारण फैलाव और संकुचन भी अधिक होता है। साथ ही ऊपर की जो पतली पपड़ी होती है उस पर गर्म उस चट्टान पर है जो वर्षा के प्रभाव के कारण, शीत के प्रभाव के कारण, फैलाव और संकुचन की क्रिया के कारण धीरे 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 परत दर परत है तो उसका विगलाव होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा अपसल्कन का मतलब है सामान्यतः शुष्क या अर्ध शुष्क क्षेत्रों में, शुष्क और अर्ध शुष्क जहाँ पर तापमान अधिक होता हो चट्टानों पर, यानी चट्टानें सीधे ताप को ग्रहण करती हो, तो उस शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में आग्नेय शैलों के बाहरी भाग में अपसल्कन प्रक्रिया के कारण चट्टान का बाहरी भाग परत दर परत अलग होता है। अपसल्कन की क्रिया, अपसल्कन की क्रिया वही होती है जैसे लोहे पर जंग लगने की रस्टिंग की क्रिया हो। लोहा है, इस पर जल की ऑक्सीडेशन की क्रिया के कारण, जल की रासायनिक अभिक्रिया के कारण धीरे धीरे लोहा है वो परत दर परत पपड़ी के रूप में अपना स्वरूप खोता जाता है। उसी तरह से ये गहरे रंग की लोह तत्वों वाली जो चट्टान होती है ये भी जल के प्रभाव के कारण, ताप के प्रभाव के कारण और अन्य सम्मिलित रासायनिक प्रभाव के कारण धीरे धीरे अपने मूल स्वरूप में इसमें बिखराव होता जाता है। तो इसमें जो है परत दर परत अलग हो, अलग होता जाता है और मध्य का भाग कठोर भाग गुंबद के समान दिखाई देता है, तो उसे एक्सफोलिएशन गुंबद, एक्सफोलिएशन डोम कहा जाता है। यदि बाहरी परत, परत का भाग, बाहरी भाग भी परत प्याज के छिलके के समान अलग होती है तो उस प्रक्रिया को ओनियन अपक्षय या अपसल्कन, इसको ओनियन वेदरिंग कहते हैं, ऑनियन वेदरिंग कहा जाता है इसको। प्याज के छिलके के समान परत दर परत धीरे धीरे चट्टान अपना मूल स्वरूप खोकर और अंत में एक सामान्य समतल मैदान के रूप में बदल जाए। तो यह जो चट्टानों के विदरा विल विगलन की जो दशा है, विदोहन उसकी टूटन फूटन की जो दशा है, विदीर्ण होने की जो दशा है, इस विदीर्ण होने की दशा को ओनियन अपक्षय अपसलकन कहा जाता है। जैसे यूएसए का योसेमाइट घाटी का जो गुंबद है, स्टोन पर्वत है, रियो डी जेनेरो का शुगर लेक का जो गुंबद है, वो इसी प्रकार के गुंबद है। और अपन दक्षिण भारत के पठारी भाग में जो चट्टान, जो पठार, जो लावा निर्मित बड़े गुंबद सीधे सीधे जो है पर्यावरण के संपर्क में है, वहाँ पर तापमान के प्रभाव के कारण इस प्रकार के अपक्षय की क्रिया को देखा जा सकता है। दूसरी स्थलाकृति आती है इसमें मेसा या बुटी। मेसा या बुटी ये एक प्रकार के कठोर और मुलायम चट्टानों का क्रमशः पाया जाना है। जैसे किसी मुलायम क्षेत्र या मुलायम का मतलब अवसादी या परतदार चट्टानों का कोई क्षेत्र रहा हो और उसके ऊपर है जो ज्वालामुखी से निकले मैग्मा या लावा का विस्तार हो गया हो और उस मैग्मा या लावा के विस्तार के कारण है उसके ऊपर कठोर आग्नेय चट्टानों की परत आ गई हो। लेकिन फिर एक लंबे समय अंतराल के बाद जैसे जैसे अपक्षय और अपरदन की क्रियाएँ संचालित होती है तो उस अपरदन की क्रियाओं के कारण धीरे धीरे जब उसका चट्टानी स्वरूप का कटाव होता है तो मुलायम चट्टानों का कटाव अधिक हो जाता है, जबकि कठोर चट्टानें अपने वास्तविक स्वरूप में उस मुलायम चट्टान को संरक्षण प्रदान करती हुई बची रह जाती है। तो ऐसी स्थिति में दूर से देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि जहाँ तक गहराई तक जो दरारें पड़ जाती है तो उस दरारा नुमित उस पिलर नुमा वैसी संरचना जो अवसादी चट्टानों की होती है, उसके ऊपरी भाग पर जो कठोर चट्टान है वो अपने वास्तविक रूप में बनी हुई रहती है। यानी जैसे ऐसा लगता है जैसे उस गुंबद के ऊपर है उस कठोर चट्टान को रख दिया गया हो। तो प्राचीन प्राथमिक चट्टानें यदि अपरदित एवं अपक्षयित होकर स्तंभाकार संरचना का निर्माण करती है और उसके ऊपर बेसाल्ट सेल टोपी जैसी संरचना का निर्माण करती है तो उसे उस टोपी युक्त स्थलाकृति को मेशा कहते हैं। ऐसा होता है क्योंकि कठोर चट्टानों का जब ये जो संरक्षण होता है वो इन आग्नेय चट्टानों के द्वारा लावे के फैलाव के कारण हो जाता है। फिर धीरे धीरे बहिर्जात शक्तियों के कारण कटाव की जो क्रिया होती है, उस कटाव की क्रिया के कारण है जो मुलायम चट्टानों में दरारें पड़ जाती है और उसके ऊपर कठोर चट्टान यानी आग्नेय चट्टान अपने वास्तविक रूप में उसको संरक्षण देते हुए बची हुई रहती है। तो यदि बेसाल्टिक संरचना का आकार छोटा होता है तो उसे बूटी कहते हैं, यानी इसके बड़े स्वरूप को तो मेसा और इसके छोटे स्वरूप को बूटी कहा जाता है। इसका उदाहरण है यूएसए के कैलिफोर्निया क्षेत्र में स्थित ग्रांड मेसा, रोटन मेसा, और यूएसए में सिप्रोक बूटी है वो इसका छोटा रूप है। तो मेसा यूएसए के कोलोराडो, व्योमिंग व न्यू मैक्सिको प्रांतों के अला के क्षेत्र में सर्वाधिक पाए जाते हैं। कोलोराडो, व्योमिंग और न्यू मैक्सिको प्रांतों के।
तो भारत में रांची के पठार के आसपास अनेक मेसा पाए जाते हैं, जहां इन्हें स्थानीय भाषा में पाट कहा जाता है। देखिए इस डायग्राम में आप देख के समझ गए होंगे कि जैसे नीचे का मुलायम यानी अवसादी चट्टानों वाला क्षेत्र है, इसके ऊपर किसी नदी का बहाव के माध्यम से कटाव हो गया हो, वायु के माध्यम से यानी किसी भी प्रकार के अपरदन के कारकों के माध्यम से कटाव होने के बाद भी ऊपर है वो कठोर चट्टान की परत है वो यथास्थिति में है। तो बड़ी जो चट्टान की परत होती है उसको मेसा कहा जाता है और छोटी चट्टान की जो परत होती है उसको बूटे कहा जाता है। तो भारत में जो है इस प्रकार के <clears throat> संरचना जो है खमार पाट के रूप में है, रलडामी पाट के रूप में है, रुडनी पाट के रूप में है, नेतरहाट पाट के रूप में, बागड़ू पाट के रूप में और जमीरा पाट के रूप में पाई जाती है। इसके बाद तीसरी जो इसकी संरचना है वो हॉकबैक या क्वेस्टा या टॉर के रूप में पाई जाती है। हॉकबैक, क्वेस्टा और टार एक तरह से तीखी पहाड़ी नुमा ही संरचना होती है। तो जब आग्नेय शैल अपरदित होकर कटक जैसी संरचना का निर्माण करती है तो इसको हॉकबैक कहते हैं। हॉकबैक मूल रूप से आपने देखा हो जो सुअर होता है उस सुअर के पीठ के जो तीखे बाल होते हैं वो हॉकबैक की जैसी संरचना बनाते हैं, उसी को हॉकबैक यानी सुअर की पीठ की जैसी संरचना कहा जाता है। सूअर की पीठ पर तीखे बाल होते हैं, खड़ी आकृति में होते हैं। तो उसी तरह से इन पर्वतीय क्षेत्रों में इस लावे से जो संरचना निर्मित, कटक जैसी संरचना निर्मित हो जाती है, जो तीखी कटक नुमा हो, जो देखने से जैसे सूर्य के पीठ के जो खड़े बाल हो तीखे वैसी दिखाई दे, तो उसको हॉकबैक कहा जाता है। यानी तीखा कटक, तीखे रूप में कटक जैसी संरचना हॉकबैक कहलाती है। और इसी के साथ ही क्वेस्टा है वो भी पहाड़ी जैसी गुंबद नुमा ऊंची तीखी संरचना बनती है। तो ये हॉकबैक से थोड़ा बड़ा आकार क्वेस्टा, तो ऐसी जो संरचना होती है वो हॉकबैक, टार या क्वेस्टा कहलाती है। तो जब आग्नेय शैल अपरदित होकर कटक जैसी संरचना का निर्माण करती है तो उसे हॉकबैक कहते हैं। और वहीं यदि यह संरचना पहाड़ी जैसी बनती है तो उसे क्वेस्टा कहा जाता है। तो यहाँ पर हमने जो है आग्नेय चट्टानें, उन आग्नेय चट्टानों का अध्ययन किया। आग्नेय चट्टानों में हमने जो है काफ़ी चीज़ें समझी। चट्टान किसे कहते हैं, चट्टान की क्या परिभाषाएं होती है, चट्टान के क्या गुण होते हैं, चट्टान की क्या विशेषताएं हैं, चट्टानों के प्रकार, चट्टानों के प्रकार में आग्नेय प्रकार की चट्टान, आग्नेय प्रकार की चट्टानों की विशेषताएं, आग्नेय चट्टानों के प्रकारों में उत्पत्ति के आधार पर, कणों की संरचना के आधार पर, रासायनिक संरचना के आधार पर विभाजन, और उसके बाद में विशेष ये जो कुछ विभाजन, कुछ बातें हैं जो संरचना या इससे निर्मित स्थल रूपों के बारे में, उसका हमने अध्ययन किया। तो इसको आप रटें।
ये जो आग्नेय प्रकार की चट्टानें हैं, इसके नोट्स है, इसको नोट्स को आप बनाएँ और साथ साथ इन नोट्स को जो जैसे जैसे अपने वीडियो आते जाते हैं वैसे वैसे इन नोट्स को आप एक रजिस्टर में लिखते जाएँ ताकि ये आपके पास रिकॉर्ड रहता जाएगा और अंत में जो आप जब एग्ज़ाम के समय रिवीजन करोगे तो ये चीज़ें आपके काम आएंगी।